One, two, three, come on!
Welcome to EduKativ.
Hello students, welcome back to my YouTube channel जिसका नाम है EduKativ. और आज हम पढ़ रहे हैं सेवन्थ क्लास की साइंस का chapter ten, motion and measurement of distances, यानी कि गतियों और दूरियों का मापन। बच्चों, इससे पहले हम इस चैप्टर के कुछ पार्ट को अपनी पिछली वीडियो में कवर कर चुके हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। और इससे पहले जितने भी हमने चैप्टर कवर किए हैं ना, उन सभी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए चैप्टर शुरू कर लेते हैं। जो हमने अपनी पिछली वीडियो में पढ़ा था कि किस तरह से हम डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से मापते हैं, तो हमारा आज का टॉपिक भी क्या है, सम मेजरमेंट, यानी कि कुछ मापन। और उसके लिए दी हुई है हमें एक activity, activity one. Work in group and each of you do this activity one by one. तो आपको ये ग्रुप में एक्टिविटी करनी है और एक के बाद एक बच्चे को ये सभी को करनी है। Using your foot as a unit of length, measure the length and breadth of the classroom. तो आपको क्या करना है, आपके फुट की कोई यूनिट मानकर लेंथ की एक पूरे जो क्लासरूम है उसकी लंबाई और चौड़ाई को मापना है। It is possible that while measuring this you may find some part remain to be measured as it is smaller than your foot. तो ऐसा पॉसिबल है कि जब आप अपने पैर से मापेंगे क्लासरूम को तो कुछ पार्ट ऐसा बच जाएगा जो आपके पैर से छोटा होगा। Use a string to measure the length of a part of your foot as you did before. तो उसको मापने के लिए आप क्या करेंगे, किसी धागे का या डोरी का यूज़ करेंगे। Record your observation in table ten point one. और जो भी आपकी जो ऑब्जर्वेशन आएंगी मापने के बाद उसको आप इस टेबल के अंदर फिल करेंगे। अब है activity two. Work in group and each of you use your hand span as a unit of measure the width of a table or a desk in the classroom. तो अब यहाँ पे क्या करना है, आपको अपने हैंड स्पैन को यूज़ करना है आपको विड्थ को मेज़र करने के लिए। आपको यहाँ क्या मापना है, एक टेबल या डेस्क को मापना है। Here too you may find that you need string length equal to your hand span and then fraction of this string length to make the measurement. और यहाँ पर भी आपको क्या करना है कि आपको अपने हैंड स्पैन के बराबर एक स्ट्रिंग लेना है और उसके कुछ फ्रैक्शन को आप यूज़ कर सकते हैं, जो हिस्सा आपका बच जाएगा आपके हाथ से जो छोटा होगा ना हथेली से, उसको मापने के लिए। Record all observation in ten point two table. जो टेबल टेन पॉइंट टू है उसमें आप रिकॉर्ड करेंगे जो भी ऑब्जर्वेशन आएंगी। We see that measurement means the comparison of an unknown quantity to the known quantity.
तो जो हम मेज़रमेंट का मीनिंग है यहाँ पे वो क्या है कि जो हमारे ज्ञात जो क्वांटिटी है उससे हम अज्ञात क्वांटिटी को मापते हैं। This known fixed quantity is called a unit. और जो हमें पता है, जो नाउन फिक्स्ड क्वांटिटी है वो ही कहलाती है हमारी unit. The result of a measurement is express in two parts. और जो हमारा रिजल्ट आएगा मेजरमेंट का उसको हम दो पार्ट में एक्सप्रेस करते हैं, दर्शाते हैं। One part is a number, the other part is the unit of the measurement. तो उसमें एक पार्ट तो क्या होता है जो नंबर होता है और दूसरा उसकी यूनिट होती है। For example, if in activity 1 the length of the room is found to be 12 length of your foot, then 12 is the number and foot length is the unit selected for the measurement. तो जो हमने एक्टिविटी 1 की थी ना, उसमें हमने यूनिट किसको माना था, फुट को, और नंबर कितनी आई हमारे 12, यानी कि हमारे 12 फुट की जो लेंथ है उसको माप के हमने उसको मापा है। तो हमारा नंबर आ गया 12 और यूनिट क्या होगी, foot length. Now study all the measurements recorded in table 10.1 and 10.2। अब आपको क्या करना है, जो भी हमने टेबल 10.1 और 10.2 में मेजरमेंट रिकॉर्ड की हैं उन सबको स्टडी करेंगे। Are all the measurement from the room using everybody's foot equal? तो क्या जो सभी ने मेजरमेंट रिकॉर्ड की हैं अपने पैरों से नाप कर, क्या वो सभी इक्वल हैं? Are everybody's measurement by hand span of the width of the table equal? और जो हाथों की सहायता से जो, अ, बेंच को नापा गया है, क्या वो सभी भी इक्वल हैं? Perhaps the result could be different as the length of your hand span and that of your friend may not be the same. तो जो आपका जो रिजल्ट है वो आपके फ्रेंड से डिफरेंट हो सकता है, क्योंकि आपके हाथ की लंबाई चौड़ाई आपके फ्रेंड से अलग हो सकती है। Similarly the length of the foot may be slightly different for all the student. और इसी तरह जो आपके फुट की लेंथ है वो भी आपके फ्रेंड से अलग हो सकती है, तो ये भी डिफरेंट ही होगा। Therefore when you tell your measurement using your hand span और length of foot as a unit to other, they will not be able to understand how big the actual length is unless they know, they know the length of your hand span और फुट। तो जब आप अपने हाथों और पैरों की सहायता से कोई आप मेजरमेंट करके बताएंगे तो दूसरा व्यक्ति उसको नहीं समझ पाएगा जब तक उसको आपके हाथ की और पैर के एग्जैक्ट मेजरमेंट ना पता हो। उसे क्या पता कि आपके हाथ की लंबाई चौड़ाई कितनी है या पैर की कितनी है, तो वो नहीं समझ पाएगा कि जो मेजरमेंट आपने की है वो किसके अकॉर्डिंग की है।
We see therefore that some standard unit of measurement are needed that do not change from person to person. और इसलिए हम देखते हैं कि कुछ स्टैंडर्ड यूनिट्स होती हैं मापन की जिनकी ज़रूरत होती है और जो पर्सन टू पर्सन एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में चेंज भी नहीं होती हैं। अगर उसको मैं मापूँगी तो भी सेम आएगी, आप उसको यूज़ करेंगे तो भी सेम आएगा, तो उसमें चेंजेस नहीं होता है। स्टैंडर्ड यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट, जी हाँ, जो हमारा टॉपिक है वो भी यही है कि यहाँ पे जो हमारे मेजरमेंट के मापन के स्टैंडर्ड यूनिट है उनके बारे में बताया गया है। In ancient times the length of a foot, the width of a finger and the distance of a step were commonly used as different unit of measurement. तो पुराने समय में क्या था बच्चों कि आपके जो फुट की जो लेंथ है या फिंगर की विड्थ है उससे माप कर ही मेज़र किया जाता था, इनको अलग-अलग यूनिट के रूप में यूज़ किया जाता था। The people of Indus Valley Civilization must have used very good measurement of length because we see evidence in excavations of perfectly geometrical construction. तो बच्चों जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो लोग थे, ऐसा लगता है कि उनको मेजरमेंट के बहुत अच्छे तरीके मालूम थे, जो लेंथ मापने के तरीके उनको अच्छे से पता थे। क्योंकि जब हम ऐसे जो एविडेंस देखते हैं जो कि उस टाइम के कंस्ट्रक्शन किए हुए हैं, उनमें जो ज्योमेट्रिकल डिज़ाइन बनाए गए हैं वो बिल्कुल परफेक्शन से बनाए गए हैं। अब cubit as the length from the elbow to the finger tips was used in ancient Egypt and was also accepted as a unit of length in other part of the world. तो जो हमारी एल्बो से लेकर फिंगर टिप तक की जो लंबाई होती है उसको पुराने समय में इजिप्ट के लोग यूज़ करते थे और इसी को एक लेंथ की यूनिट के रूप में संसार के और पार्ट्स में भी यूज़ किया गया, उसको एक्सेप्ट किया गया। People also use the foot as the unit of length in different part of the world. और इसके साथ साथ जो हमारा फुट है उसको भी एक यूनिट, लेंथ की यूनिट के रूप में वर्ल्ड के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में यूज़ किया जाता था। The length of the foot used varied slightly from region to region. और जो ये फुट की जो यूनिट है लेंथ मापने की, ये हर स्थान पर कुछ अलग-अलग हो सकती थी। People measured a yard of cloth by the distance between the end of the outstretched arm and their chin. और जब जो लोग हैं उनको क्लोथ के एक यार्ड को मापना होता था तो वो कैसे मापते थे? जो आपका एक बिल्कुल हाथ को आप खींचिए तो अपने चिन से लेकर पूरे आप हाथ को जब खींचेंगे तो उसके एंड को माप के माप सकते थे। The Roman measured with their pace of step. और जो रोमन्स थे वो अपने स्टेप से मेजर करते थे। In ancient India small length measured used were an angle और मुट्ठी।
और जो भारतीय थे, प्राचीन भारतीय जो लोग थे, वो जो छोटी छोटी जो मेज़रमेंट होती थी, मापन होते थे, उनको कैसे मापते थे? अंगुल यानी कि फिंगर की सहायता से और मुट्ठी यानी कि फिस्ट की सहायता से। Even today we can see flower seller using their forearm as a unit of length for garland in many town in India. और आज भी हम देखते हैं जो फ्लावर सेलर होते हैं, फूल बेचने वाले होते हैं, वो अपने फोर आर्म को यूज़ करते हैं, जो माला होती है ना फूलों की, उनकी लेंथ को मापने के लिए। Many such body parts continue to be used as unit of length when convenient. और इसी तरह से जो हमारे बॉडी पार्ट्स हैं उनको यूज़ किया जाता था मेज़र करने के लिए, लेंथ मापने के लिए, जिस तरह से वो कन्वीनियंट होता था। However everybody's body part could be slightly different size. लेकिन जो हर किसी का जो बॉडी पार्ट है वो साइज में कुछ ना कुछ अलग होता था। This must have caused confusion in measurement. और इसी वजह से कुछ कन्फ्यूजन भी क्रिएट होती थी मेजरमेंट में, मापन में। In 1790 the French created a standard unit of measurement called the metric system. तो इसीलिए 1790, 1790 में जो फ्रेंच थे उन्होंने एक स्टैंडर्ड यूनिट को क्रिएट किया मेजर करने के लिए, जिसको कि मैट्रिक सिस्टम कहा गया। For the sake of uniformity, scientist all over the world have accepted a set of standard unit of measurement. और एक समानता बनाए रखने के लिए जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने पूरे वर्ल्ड में कुछ ऐसे स्टैंडर्ड यूनिट, अ, को एक्सेप्ट किया मेजरमेंट की, जो कि सब जगह मान्य थी। The system of unit now used is known as the international system of unit. और जो सिस्टम हम आज यूज़ करते हैं उसको कहा जाता है इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट, यानी कि S I unit. The S I unit of length is a metre. और जो ये लेंथ को मापने की एस आई यूनिट क्या है, मीटर है। A metre scale is shown in figure 10.6। तो जो ये मीटर स्केल है आपको नीचे 10.6 फिगर में दिखाया भी हुआ है। ये देखिए, ये है आपका metre scale. Also shown is the 15 centimetre scale in your geometry box. और जो आपकी ज्योमेट्री बॉक्स होती है उसमें एक 15 सेंटीमीटर का स्केल भी होता है आपकी ज्योमेट्री बॉक्स के अंदर, तो उसको भी आप देख के समझ सकते हैं कि मीटर स्केल कैसा होता है। Each metre is divided into 100 equal division. जो हर एक मीटर होता है वो इक्वल इक्वल जो उसके अंदर डिवीजन होते हैं 100 कॉल सेंटीमीटर, जिनको कि सेंटीमीटर कहा जाता है। Each centimetre has 10 equal division call millimetre. और हर एक सेंटीमीटर के अंदर 10 डिवीजन होते हैं इक्वल, जिन्हें कि मिलीमीटर कहा जाता है। यानी कि एक मीटर हो गया हंड्रेड सेंटीमीटर के बराबर और एक सेंटीमीटर हो गया टेन मिलीमीटर के बराबर। यहाँ देखिए ये बताया भी हुआ है आपको। For measuring large distance metre is not a convenient unit. लेकिन जब हम ज़्यादा लंबे डिस्टेंस को मापते हैं तो उसके लिए मीटर एक हमारे लिए कन्वीनियंट यूनिट नहीं है। We define a larger unit of length, it is called kilometre. तो जब हमें बड़ी दूरी को नापना होता है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं? किलोमीटर। और एक किलोमीटर कितने मीटर के बराबर होता है? वन थाउजेंड मीटर के बराबर होता है। Now we can repeat all the measurement activities using a standard scale and measure in SI unit. Before we do that, we do need to know the correct way of measuring length and distance. और ये सब करने से पहले हमें क्या पता होना चाहिए? सही तरीका पता होना चाहिए लेंथ और डिस्टेंस को मापने का। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक देखिए क्या है, करेक्ट मेजरमेंट ऑफ लेंथ, यानी कि लंबाई का सही मापन। In our daily life we use various type of measuring devices. तो बच्चों जो हमारी डेली लाइफ में हम अलग-अलग तरह के मेजरिंग डिवाइस यूज़ करते हैं, यानी कि मापन के लिए जो डिवाइस यूज़ करते हैं उनके बारे में बात हो रही है। We use a metre scale, हम मापन के लिए एक मीटर स्केल का यूज़ करते हैं। फॉर मेजरिंग लेंथ, यानी कि लंबाई को मापने के लिए। A tailor uses a tape whereas a cloth merchant uses a metre rod. और जो टेलर होता है वो क्या यूज़ करता है? इंची टेप जिसे हम बोलते हैं वो यूज़ करता है। और जो मर्चेंट होता है, क्लोथ का जो व्यापारी होता है, वो मीटर रोड यूज़ करता है मापने के लिए। For measuring the length of an object you must choose a suitable device. तो जो भी हमें ऑब्जेक्ट मापना होता है तो उसके लिए हमें एक सूटेबल डिवाइस को चूज़ करना चाहिए। You can not measure the girth of a tree और the size of your chest using a metre scale. For instance, जैसे कि हमें किसी ट्री की गर्थ यूज़ करनी है या आपको अपनी चेस्ट की साइज़ यूज़ मेज़र करनी है तो आप उसके लिए मीटर स्केल का यूज़ तो नहीं कर सकते। Measuring tape is more suitable for this. तो इस तरह की आपको मेजरमेंट करने के लिए जो टेप होती है, इंची टेप होती है, उसको आप यूज़ कर सकते हैं। For small measurement such the length of your pencil you can use 15 centimetre scale from your geometry box. और अगर आपको कोई छोटी सी मेजरमेंट करनी है तो आप अपने ज्योमेट्री बॉक्स में जो स्केल आता है ना उसको यूज़ कर सकते हैं। In taking measurement of a length we need to take care of the following. लेकिन जब हम मेजरमेंट कर रहे होते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट का तो हमें इन बातों को ध्यान रखना चाहिए। क्या बातें हैं वो? Place the scale in a contact with the object along its length as shown in figure 10.7। तो हम जिस भी ऑब्जेक्ट को मेज़र कर रहे होते हैं उसको आपको ये देखिए नीचे जो फिगर दिखाई गई है इस तरह से आपको रखना चाहिए, उसे कॉन्टैक्ट में रखना चाहिए।
In some scales the end may be broken. कभी कभी ऐसा होता है कि जो स्केल का एंड होता है वो टूटा हुआ होता है। You may not be able to see the zero mark clearly. तो आपको जो जीरो मार्क होता है वो साफ साफ दिखाई नहीं देता है ना, कई बार ऐसा होता है। In such cases you should avoid taking measurement from the zero mark of the scale. तो ऐसे में क्या करेंगे आप, जो जीरो मार्क है वहाँ से मेजरमेंट नहीं करेंगे। You can use any other full mark of the scale, say one centimetre. तो आप जीरो को छोड़ के और कोई जो मार्क आपका बिल्कुल क्लियर है वहाँ से आप शुरू कर सकते हैं, जैसे कि वन सेंटीमीटर शुरू कर सकते हैं। Then you must subtract the reading of the this mark from the reading at the other end. और इस जो आपने मार्क लिया है उससे उसकी रीडिंग को आप माइनस कर सकते। For example in figure 10.8 the reading at the end is 1 centimetre and at the other end it is 14.3 centimetre. तो जो आपके नीचे दिखाई गई है रीडिंग वो क्या आ रही है, स्टार्टिंग से तो 1 सेंटीमीटर से किया है और एंड जो है 14.3 सेंटीमीटर पे किया है। Therefore the length of the object is 14.3 minus 1.0 यानी कि 13.3। तो उसका लेंथ मापने के लिए आप क्या करेंगे, जो टोटल है उसमें से वो माइनस कर देंगे, तो इससे आपकी जो लेंथ है ऑब्जेक्ट की पता लग जाएगी आपको। Correct position of the eye is also important for taking measurement. जो आपकी आँख की सही पोजीशन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है किसी भी मेजरमेंट को करने के लिए। Your eye must be exactly in front of the point where the measurement is to be taken as shown in figure 10.9. तो आपको आगे फिगर 10.9 में दिखाया भी हुआ है कि किस तरीके से आपको एग्जैक्टली मेजरमेंट करनी चाहिए। In figure 10.9, position B is the correct position of the eye. Note that from position B the reading is 7.5 centimeter, from position A and C the reading may be different. तो आगे देखते हैं आपको किस तरह से जो पोजीशन है डिफरेंट डिफरेंट वो दिखाई हुई है। ये देखिए बच्चों, ये जो तीन पोजीशन हैं वो यहाँ पे दिखाई हुई हैं, ए, बी और सी। तो जो बी पोजीशन है वो बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि ये बिल्कुल सामने है जो हमें मेजर करना है, तो वहाँ हमारा आ रहा है 7.5 सेंटीमीटर। लेकिन अगर आप ए से देखेंगे या बी की तरह से देखेंगे तो ये आपके डिफरेंट आएगी, तो इसलिए आपको बिल्कुल सामने से ही मापना चाहिए। अब हमारी है next activity, activity 3। Measure the height of your classmate using hand span and then using by a metre scale. तो आपको क्या करना है, आपके किसी सहपाठी की आपको हाइट मापनी है। पहले तो आप उसको हैंड स्पैन की सहायता से माप सकते हैं और उसके बाद आपको मीटर स्केल से मापनी है। For this ask your classmate to stand with his back against a wall. तो इसके लिए आप क्या कहेंगे अपने सहपाठी से कि वो एक वॉल के सामने खड़े हो जाए, उसमें साथ में खड़े हो जाए।
Make a mark on the wall exactly above his head. तो आपने क्या करना है, जहाँ उसका हेड है वहाँ पर एक मार्क बना देंगे, निशान बना देंगे। Now measure the distance from the floor to this mark on the wall with your hand span and then with a metre scale. और अब नीचे जो फर्श से आप उस मार्क तक दीवार पे अपने हैंड स्पैन से मापेंगे और उसके बाद मीटर स्केल से मापेंगे। Let all other student measure this length in a similar way. Record all observation in table 10.3। तो यहाँ पे आपके जो भी मेजरमेंट आएंगी यहाँ पे आप उसको फिल कर दीजिए। हैंड स्पैन से माप के फिल करेंगे और साथ में जो हाइट है सेंटीमीटर में उसको यहाँ पे करेंगे। Study carefully result obtain by different student. तो जो डिफरेंट डिफरेंट स्टूडेंट की जो स्टडी आएगी उसको यहाँ पे आपको ध्यान से रिजल्ट को स्टडी करना है। The result in column 2 may be different from each other as the length of the hand span may be different from different student. तो जो आपका जो हैंड स्पैन वाली हाइट जो माप रहे हैं हाथों से वो डिफरेंट हो सकती है क्योंकि सबके हाथ की लंबाई चौड़ाई डिफरेंट डिफरेंट होती है। Look at the result in column 3 where the measurement are done using a meter scale. तो जो आपका कॉलम 3 है उसमें क्या किया है, सभी ने मीटर स्केल की सहायता से मापा है। तो उसको देखिए आप ध्यान से, उसमें क्या दिखाई दिया आपको। The result may be close to each other now but they are but are they exactly equal. तो जो रिजल्ट हैं वो एक दूसरे के बिल्कुल क्लोज हैं क्या, लेकिन ये बिल्कुल एग्जैक्टली क्या इक्वल हैं सभी के? If not, why do you think there is a difference. और अगर ऐसा नहीं है तो आपको क्या लगता है कि ये अलग-अलग क्यों हैं? After all, everybody is using the same scale and no different hand span. This could be due to small errors in taking observations. In higher class, we will learn about the importance of knowing the handling such errors in measurement. तो ऐसा जो कर रहे हैं हम उसमें छोटी-छोटी जो हमारी मेजरमेंट में तो थोड़ा सी कमी आ रही है वो कैसे हो सकती है, उसमें जो एरर्स होते हैं बच्चों, जब हम मापते हैं उसमें कुछ एरर्स होते हैं जो मापने के, तो उसकी वजह से आ सकते हैं। तो हम अपनी हायर क्लास में पढ़ेंगे कि जो ये एरर्स होते हैं वो कैसे होते हैं और उसको हम कैसे हैंडल कर सकते हैं। जो हम मापन करते हैं ना तो उसमें कुछ त्रुटियां होती हैं तो उनसे को हम कैसे दूर कर सकते हैं, तो ये हम अपनी हायर क्लासेस में पढ़ेंगे। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक, जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा उसको हम पढ़ेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि आज की वीडियो हो जाएगी लंबी और आप हो जाएंगे बोर। तो अगर आपको आज की वीडियो समझ में आई है, टॉपिक अच्छा लगा है, तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। और हाँ, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, तो बेल आइकन को कर दिए प्रेस और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। और अब हमारी वीडियोस कंटिन्यू रहने वाली हैं। कुछ दिन से हमारी वीडियोस नहीं आ रही थी तो उसके लिए सो सॉरी। तो अब हमारी वीडियो रहेंगी कंटिन्यू।
तो बस लास्ट में यही कहूँगी, घर पे रहिए मगर पढ़ते ज़रूर रहिए। Thank you for watching my video.
One, two, three, come on!